Hello students and जय हिंद। I welcome you all to Magnet Brains, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहाँ पे क्लास वन से लेके क्लास ट्वेल्व तक एंड फर्दर उसके बाद जो दूसरे आपके कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस होते हैं उनके लिए क्वालिटी एजुकेशनल कंटेंट एकदम exclusively free of cost provide कराया जाता है। मतलब ये कि यहाँ कभी ऐसा नहीं होता कि आपको किसी सब्जेक्ट के एक या दो चैप्टर्स पढ़ने के लिए मिलें और उसके बाद में आपसे ये बोला जाए कि भाई बचा हुआ कंटेंट अगर आपने एक्सेस करना है तो उसके लिए आपको या तो किसी तरीके की कोई फीस देना पड़ेगी या कोई पेड सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा। ऐसा Magnet Brains में नहीं होता। Magnet Brains प्रतिबद्ध है आप लोगों तक सारा का सारा quality educational content exclusively free of cost लेकर आने के लिए, जिसकी मदद से ना सिर्फ आप लोग अपनी स्टडीज़ को ज़्यादा अच्छे से कर सकें, ज़्यादा अच्छे से आपके सब्जेक्ट्स की नॉलेज इन्हेंस हो सके, ज़्यादा बेटर तरीके से आप लोग प्रिपरेशन कर सकें और अच्छा, अच्छे मार्क्स अपने एग्जामिनेशन में स्कोर कर सकें, बट साथ ही साथ आप लोग अच्छे करियर्स बना सकें, अच्छे अच्छे पदों पर पहुँचें और देश की तरक्की और उन्नति में आप लोगों का अपना कॉन्ट्रीब्यूशन हो। तो इसी, यही Magnet Brains का ध्येय है और इसी को सा-, साथ रखकर Magnet Brains आगे बढ़ रहा है। एंड इसी नोट पर हम लोग भी अपने आज के सेशन की शुरुआत करेंगे। आज का जो हमारा सेशन रहने वाला है इसमें हम लोग हमारी class 11th health and physical education की जो किताब है या फिर हमारा जो हेल्थ एंड Physical Education का सब्जेक्ट है उसकी जो class 11th की टेक्स्ट बुक है उसके फोर्थ चैप्टर को शुरू करेंगे जिसका नाम है individual games. इंटरेस्टिंग चैप्टर रहने वाला है। इसमें हम लोग individual games के बारे में बातचीत करेंगे, कैसे उनका इवोल्यूशन हुआ, कैसे वो अपना, कैसे वो आज का जो मॉडर्न स्टेट है जिसमें आ, आ, पहुंचे हैं, उनके रूल्स एंड रेगुलेशंस, इन सारी चीज़ों के बारे में बातचीत करेंगे। कई सारे इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग गेम्स के बारे में हमें काफ़ी कुछ पता चलेगा, उनकी हिस्ट्री, किस तरीके से उनका इवोल्यूशन हुआ और बाकी सारी चीज़ें। तो मज़ेदार चैप्टर रहने वाला है, काफ़ी सारी चीज़ें हमको पता चलेंगी। हमारा एक जो individual games को लेकर एक पर्सपेक्टिव है वो काफ़ी ज़्यादा इन्हांस होगा इस पर्टिकुलर चैप्टर के साथ में। तो it's going to be a fun journey and I am pretty sure कि आप लोग इसको एंजॉय करेंगे। अब आज का जो सेशन रहने वाला है, इस लेक्चर की अगर हम लोग बात करें, इसमें हम लोग अब क्या पढ़ने वाले हैं, तो चैप्टर फोर्थ individual games में हम लोग सबसे पहले तो इंट्रोडक्शन देखेंगे कि individual games वगैरह का ओरिजिन कैसे हुआ, किस तरीके का इनका इतिहास रहा है, हर एक जो आपके कुछ individual games हैं जिसके बारे में हम इस चैप्टर में बातचीत करने वाले हैं उनके बारे में भी थोड़ी सी बातचीत वगैरह हमको करनी है, कैसे उनका क्या ओरिजिन था। एंड then athletics के बारे में हम लोगों ने बातचीत करनी है, athletics का ओरिजिन और athletics आज का जो अपना करंट स्टेट है उसमें कैसे आया, ये सारी की सारी बातें हम लोगों को इस पर्टिकुलर चैप्टर में, आज का जो सेशन हमारा रहने वाला है इस चैप्टर का, इसमें हमको कर कर खत्म करनी है। So now without any further ado here we begin and now we are going to start with our chapter number 4, that is individual games. चलें शुरू करते हैं। तो देखिए इसमें तो खैर कोई शक की बात है ही नहीं और इसमें कोई मतलब इसको इससे डिसएग्री भी नहीं कर सकता कि गेम्स और स्पोर्ट्स जो होते हैं वो हमारी ज़िंदगी का एक इंपॉर्टेंट पार्ट होते हैं। चाहे आप किसी भी एज ग्रुप में हो, मगर अगर आप, आप गेम्स और स्पोर्ट्स जो हैं वो आपकी लाइफ का एक इंपॉर्टेंट पार्ट होते हैं या आपकी ज़िंदगी में एक इंपॉर्टेंट रोल अदा करते हैं। सबसे पहली चीज़ तो ये कि ये इसलिए एसेंशियल है कि ओवरऑल आपकी हेल्थ और वेलबींग जो है इससे बढ़िया रहती है, प्लस आपको इसमें मज़ा आता है। जब आप गेम्स में, स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट करते हैं, उससे इसमें कोई शक की बात नहीं है कि आपकी हेल्थ बहुत बढ़िया रहेगी, आपकी ओवरऑल जो हेल्थ है, लाइफस्टाइल है, आपकी फिटनेस वगैरह है, हर चीज़ पर उसका एक पॉजिटिव और एक सकारात्मक असर पड़ता है, no doubt about that. But कहीं ना कहीं इन सब चीज़ों के अलावा एक चीज़ जो और आ जाती है वो ये है कि आप इनको एंजॉय करते हैं, ये आपको एक खुशी देते हैं, और खुशी एक ऐसी चीज़ है जो अपने आप में इन गेम्स और स्पोर्ट्स वगैरह को एक्सरसाइज से डिफरेंशिएट करती है। हो सकता है आपको एक्सरसाइज करने में मज़ा आए या ना आए, मगर गेम्स एक ऐसी चीज़ है अगर आप उसमें खेल रहे हैं, आपका मन रम गया उसमें, तो आपको उसमें मज़ा ज़रूर आएगा। इसका एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। एक आदमी से बोला जाए कि भाई दौड़ो, तुम्हारी फिटनेस ठीक रहेगी, तो हो सकता है उसको दौड़ने में रोना आए या फिर वो कुछ वक्त के बाद बोले कि यार मैं बोर हो गया हूँ। मगर उसी की जगह अगर उससे बोला जाए कि क्रिकेट खेलो, तो क्रिकेट में जो रन्स बनाने पड़ते हैं उसके लिए जो दौड़ना पड़ता है उसमें उसको रोना नहीं आएगा, उसमें वो बोर नहीं होगा। तो कहीं ना कहीं जो एक आप कह सकते हैं कि हेल्थ और वेलबींग के साथ में एक इंजॉयमेंट का जो एक एस्पेक्ट है जो जुड़ जाता है, उसके चलते स्पोर्ट्स और गेम्स वगैरह जो है एक इंपॉर्टेंट रोल अदा करते हैं। और कहीं ना कहीं एक्सरसाइजेस वगैरह से अगर बात की जाए तो थोड़ा सा यहाँ पे इसमें एक डिफ्रेंशिएशन आ जाता है। अब इसके अलावा स्पोर्ट्स और गेम्स की अगर बात की जाए तो ये आपको कई सारे एडवांटेजेस भी ऑफर करते हैं। इसके चलते अब कई सारी आपकी स्किल्स डेवलप होती हैं, आपका एक नज़रिया जो है, वो आपका जो एक थॉट प्रोसेस जो है उसके ऊपर इसका एक सकारात्मक असर पड़ता है। तो इसके कारण अभी कई लोग, इसके कारण भी जो है इसको हाईली रिकमेंड किया जाता है कि भाई एक तो बच्चा जो है छोटी से छोटी उम्र से उसे किसी गेम्स वगैरह की आदत डलवाई जाए, और लेट से अगर किसी वजह से बचपन से आप स्पोर्ट्स में एक्टिव नहीं रहे हैं तो आप इससे फर्क नहीं पड़ता अब आपकी उम्र क्या हो रही है, मगर किसी भी गेम को आप पकड़ लीजिए और उस गेम वगैरह को खेलिए, उसका कहीं ना कहीं आपके ऊपर एक अच्छा असर जो है देखने के लिए मिलेगा। अब वो वाले स्पोर्ट्स जिसमें कोई एक पर्टिकुलर व्यक्ति या फिर दो व्यक्ति या दो चार व्यक्ति आपस में कॉम्पिटिट कर रहे हैं और उनमें से अल्टीमेटली कोई एक जीत कर निकल कर आएगा, उसकी अपनी खुद की इंडिविजुअलिस्टिक अप्रोच के बेसिस पर अपने खुद के इंडिविजुअल ग्रेसफुल स्किल्स की मदद से इस तरीके के गेम्स वगैरह को कहा जाता है इंडिविजुअल स्पोर्ट्स। ऐसे स्पोर्ट्स वगैरह जिसमें एक व्यक्ति का जीतना या हारना उसके खुद के एफर्ट्स पे निर्भर करता है, अपनी खुद की स्किल्स पे निर्भर करता है, उसको कहा जाता है इंडिविजुअल इंडिविजुअलिस्टिक स्पोर्ट। या फिर यूं बोलूं कि ऐसे गेम जो टीम गेम्स नहीं होते, जैसे कि यहां पर आपका लॉन टेनिस चल रहा है। अब ये लॉन टेनिस में ये जो दोनों खेल आपके खिलाड़ी वगैरह खेल रहे हैं, इनमें से जो भी बंदा जीतेगा वो इस बात पर डिपेंड करता है कि इनमें से किसकी स्किल्स ज्यादा अच्छी हैं, कौन ज्यादा अच्छा परफॉर्म करेगा। अब अगर इनमें से जो भी व्यक्ति अच्छा परफॉर्म करेगा वो आपका अल्टीमेटली जीत कर आ जाएगा। अब इसी की जगह अगर यहाँ पे टीम हो जाती, यहाँ पर अगर एक पर्टिकुलर आपका टीम गेम चल रहा होता, जैसे क्रिकेट की बात कर लें, अब ग्यारह में से लेट से दो लोग अच्छे नहीं खेल पाए, मगर बाकी बाकी खिलाड़ियों ने अगर अच्छा परफॉर्म किया है तो कहीं ना कहीं टीम हो सकता है आपका जीत जाए या अच्छा खेल जाए। मगर यहां पर यह वाली कहानी है कि अगर ये बंदा अच्छा नहीं खेला तो फिर खेल खत्म है इसका, इसकी जीत या हार इसके पर्टिकुलर परफॉर्मेंस के ऊपर, इसकी पर्टिकुलर स्किल के ऊपर जो है डिपेंड करती है। तो इस तरीके के गेम्स जिसमें आपको इंडिविजुअलिस्टिक अप्रोच देखने को मिलती है और एक व्यक्ति के अपने खुद के जो स्किल्स वगैरह हैं उसके ऊपर ही जो है खेल का जो भी नतीजा आने वाला है वो डिपेंड करता है, वो सारे के सारे इंडिविजुअल स्पोर्ट्स वगैरह कहलाते हैं। आप इसको आप इस तरीके से भी कह सकते हैं कि इंडिविजुअल स्पोर्ट्स में आपकी हार या आपकी जीत आप ही के जो एफर्ट्स हैं आप, आप, या फिर आप ही ने जो गेम खेला है उसी के ऊपर डिपेंड करती है। अब जब हम लोग बात करते हैं कि इंडिविजुअल स्पोर्ट्स की कैटेगरी में कौन-कौन से गेम्स आते हैं, तो पचासों तरीके के गेम्स जो हैं इंडिविजुअल स्पोर्ट्स की कैटेगरी में आ जाते हैं। ये जो चैप्टर हमारा रहने वाला है इसमें हम लोग कुछ पर्टिकुलर individual games के बारे में बातचीत करेंगे। जैसे athletics हो गया, इसको बहुत डिटेल में हम लोग देखने वाले हैं। बैडमिंटन हो गया, जिम्नास्टिक्स हो गया, जूडो हो गया, स्विमिंग हो गई आपकी, टेबल टेनिस हो गया और रेसलिंग हो गई। ये कुछ आपके individual games वगैरह हैं जिनको हम लोग इस पर्टिकुलर चैप्टर में डिटेल में डिस्कस करेंगे। थोड़ा बहुत तो इसके बारे में सब लोगों को नॉलेज होता ही होता है, क्योंकि अब देखा हुआ है आपने घरों पे ओलंपिक्स देखे होंगे तो उसमें स्विमिंग वगैरह का कंपटीशन चल रहा है, तो एक अंदाजा है कि स्विमिंग कैसे होती है, टेबल टेनिस कैसे खेला जाता है, रेसलिंग का क्या को, को भी आपने देख रखा होगा, बैडमिंटन, जिम्नास्टिक, जूडो, ये सारी चीजें आपने देख जरूर रखी होंगी, मगर डिटेल में इनके एक एक रूल्स एंड रेगुलेशन को समझते हुए हम लोग इनके बारे में अपने नॉलेज बेस को इस पर्टिकुलर चैप्टर में इनहेंस करेंगे। चले, तो ये जो आपका है बेसिकली इंट्रोडक्शन हुआ। अब शुरुआत जो है हम लोग थोड़ा सा athletics के साथ में करते हैं। athletics के बारे में हम लोग डिटेल में बातचीत वगैरह करेंगे। चले इसको देख लेते हैं। तो athletics का मतलब क्या होता है, या फिर जब हम लोग बोलते हैं athletics तो इस शब्द से आखिर हमारे को समझ में क्या आता है। देखिए, चाहे आप रनिंग की बात करें, चाहे आप जंपिंग की बात करें, चाहे आप थ्रोइंग की बात करें, ये कुछ ऐसे नेचुरल और आपके ये कुछ ऐसे नेचुरल और यूनिवर्सल फॉर्म्स हैं कि आप दुनिया में कहीं पर भी चले जाओ, जब भी इंसान कोई फिजिकल एक्सरसाइज वगैरह करेगा कहीं ना कहीं, या फिर फिजिकल एक्सप्रेशन करेगा किसी चीज के लिए, अगर शारीरिक तौर से श्रम करेगा तो उसमें ये सारी की सारी चीजें आ जाती हैं। लेट से आपको कोई ट्रेन पकड़नी है या फिर आपको कोई बस पकड़नी है, थोड़ा सा लेट होगा तो आप दौड़ने लगोगे। या फिर इसी तरीके से अगर आपको किसी एक जगह से निकलने में प्रॉब्लम आ रही है, लेट से एक से दूसरी जगह जाना है, बीच में कोई आपकी नाली आ गई या कोई गड्ढा आ गया या कोई हर्डल आ गया, आप जंप करके निकल जाओगे। तो पॉइंट यह है कि जब भी आप फिजिकल एक्सप्रेशन देते हो अपने किसी भी एफर्ट के लिए, अपने किसी भी कार्य में अपनी तरफ से क्षमता लगाते हो, शारीरिक क्षमता लगाते हो, तो कहीं ना कहीं उसके फिजिकल एक्सप्रेशन में दो तीन चीजें कॉमन है, होती होती हैं। रनिंग हो गई, जंपिंग हो गई, थ्रोइंग हो गई, ये सारी की सारी चीजें जो हैं ये होती ही होती हैं। अब athletics में अगर आप ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स की बात कर लो, athletics बोल लो या फिर ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स वगैरह बोलो, कहीं ना कहीं ये इसमें जो इवेंट्स वगैरह होते हैं ट्रैक एंड फील्ड में या athletics में, ये इन्हीं ह्यूमन फिजिकल एक्सप्रेशंस के इंप्रूव्ड वर्जन्स होते हैं। यानी कि रनिंग भी इसमें होती है शामिल, इसी में जंपिंग भी शामिल होती है, इसी में थ्रोइंग भी शामिल होती है, मगर कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस के साथ में। तो कहीं ना कहीं हम लोग कह सकते हैं athletics या फिर आपका जो ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स होते हैं वो इन ह्यूमन नेचुरल एक्सप्रेशंस की जो फिजिकल फॉर्म, फिजिकल एक्सप्रेशन जब होता है उसमें इंसान की जो है नेचुरल प्रतिक्रियाएं होती हैं उसी का एक एडवांस वर्जन है।
These are among the oldest of all sporting competitions. Athletics consist of track and field events. तो इसमें भी आपको शक की बात नहीं है कि आपके जो आ, सबसे पुराने स्पोर्टिंग कॉम्पिटिशन्स वगैरह हो रहे हैं या सबसे पुरानी जो खेल कूद की आपकी प्रतियोगिताएं होती थी उसमें अगर आप बात करोगे तो ये ट्रैक एंड फील्ड के इवेंट्स जो हैं सबसे ज़्यादा पुराने हैं, या फिर स्पोर्टिंग कॉम्पिटिशन जब शुरू हुए थे ये तब से हो रहे हैं। सबसे पुराना अगर कोई आपको ओल्डेस्ट गेम्स वगैरह की बात की जाए तो ये अपने को याद रखना है ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स वगैरह होते हैं। या फिर इसको हम लोग इस तरह से बोल सकते हैं कि जब athletics की बात होती है तो उसमें ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स वगैरह का जिक्र आता है। अब ये जो ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स वगैरह होते हैं इसमें होता क्या है? In track in the track and field events, competitions of races of different distances are conduct. The different tracks and field events have their roots in the ancient human history. तो ट्रैक इवेंट्स में क्या होता है, हम लोगों ने बोल दिया track and field, track and field, athletics में आपका ट्रैक एंड फील्ड वगैरह के जो है इवेंट्स वगैरह होते हैं। तो ट्रैक एंड फील्ड में होता क्या क्या है, जो सारे के सारे आपके ट्रैक इवेंट्स होते हैं, ट्रैक एंड फील्ड का जो ट्रैक वाला पोर्शन है उसकी बात कर रहा हूं, जो आपके ट्रैक इवेंट्स होते हैं इसमें वेरियस वेरियस कॉम्पिटिशंस ऑर्गेनाइज किए जाते हैं जिसमें रेसेज होती हैं या फिर रेस वगैरह करवाई जाती हैं अलग अलग डिस्टेंसेस की। कोई सौ मीटर की रेस होती है, कोई शायद आपका दो सौ मीटर की हो जाए, कोई चार सौ मीटर की हो जाए, कोई आपका पूरी की पूरी एक मैराथन हो जाए। तो ये सारे के सारे इवेंट्स वगैरह जो हैं जिसमें आपको रनिंग करनी है, चाहे वो 100 मीटर दौड़ना हो, चाहे 200 मीटर दौड़ना हो, चाहे 400 मीटर दौड़ना हो, चाहे 1000 मीटर दौड़ना हो, चाहे आपका चार हजार मीटर दौड़ना हो, डजंट मैटर, ये सारे के सारे इवेंट्स वगैरह जो हैं ट्रैक इवेंट्स की कैटेगरी में आते हैं। अब ये जो अलग अलग आपके ट्रैक इवेंट्स हैं और इसके साथ ही साथ जो फील्ड इवेंट्स वगैरह भी आते हैं, इनकी जब आप ओरिजिन को तलाशना शुरू करो तो एंशिएंट आपकी जो ह्यूमन हिस्ट्री है उसमें आपको इनका ओरिजिन देखने के लिए मिलता है और ये बहुत वाजिब है। इसकी वजह यह है कि इंसान जब से आपका अपने दो पैरों पर खड़ा हुआ है, बंदरों से जो हमारा इवोल्यूशन इंसान के रूप में हुआ और हम चार से दो पैरों पर खड़े हुए हैं, हम उसके बाद से ही दौड़ रहे हैं। तो दौड़ना एक ऐसी चीज है जो आज से नहीं है, जो ह्यूमन इतिहास जब शुरू हुआ था तब से है। तो अब जब एक बार आपको दौड़ना शुरू किया तो वक्त के साथ में फिर ये जो है आपका समझ, ये आपकी जिंदगी का एक पार्ट बन गया। उसके बाद में फिर इसमें कंपटीशन होने लगा कि चलो यार कौन ज्यादा तेज दौड़ता है, कौन कम दौड़, तेज दौड़ता है, इस तरीके से। उसके बाद में फिर आपका स्टार्ट पॉइंट और एंड पॉइंट इसमें जुड़ गया और उसके बाद में फिर इसकी प्रतियोगिताएं होने लगी। कहने का सेंस ये निकल कर आता है कि आपके जो अलग अलग ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स हैं और उसमें भी खास तौर पर रेसेस वगैरह की अगर बात की ली जाए तो ये इनका आपको ओरिजिन जो है अभी में नहीं, एकदम आती आदि काल में, एकदम जो एंशिएंट ह्यूमन हिस्ट्री है उसमें देखने के लिए मिलता है। ये इवेंट्स या फिर ये गेम्स वगैरह तब से ऑर्गेनाइज करवाए जा रहे हैं या फिर इनका इतिहास जो है इतना ज्यादा पुराना है। तो थोड़ा सा उसी की हिस्ट्री के बारे में हम लोगों ने इस पर्टिकुलर अब हम लोग बातचीत करेंगे कि क्या इसका इतिहास है और उसके बाद में फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। चलें इसको देख लेते हैं। तो जब आप हिस्ट्री की बात करते हो, ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स का सबसे पुराना जो रिकॉर्ड रिकॉर्डेड इतिहास हमको देखने को मिलता है, यानी कि इंसानी इतिहास में सबसे पहले कहीं पर आपको अगर रिटर्न रिकॉर्ड मिलता है कि हाँ भाई ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स वगैरह हो रहे थे, तो वो आपको देखने को मिलता है एंशिएंट ओलंपिक गेम्स में। हो सकता है, और ऑब्वियस सी बात है इसके पहले भी जो है आपके ट्रैक एंड फील्ड के इवेंट्स वगैरह ऑर्गेनाइज करवाए जाते रहे होंगे, मगर उनका कोई रिटर्न रिकॉर्ड हमारे पास नहीं है। जो एंशिएंट आपके ओलंपिक गेम्स वगैरह हैं वो पहला आपके पास में ह्यूमन एंशिएंट हिस्ट्री में सबसे पहला आपका एक रिकॉर्डेड हिस्ट्री में आपका प्रमाण है या फिर एक एविडेंस है जिससे हमको पता चलता है कि ये इवेंट तब से हो रहे थे। तो ये याद रखने वाली बात है, एंशिएंट ओलंपिक गेम्स जो है वो पहला रिकॉर्डेड एग्जांपल है जिसमें ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स को ऑर्गेनाइज करवाया गया था कंपटीशन के तौर पर, यानी कि ऑर्गेनाइज तरीके से आप लोगों को या खिलाड़ियों को लेकर आए थे और बाकायदा नियम कायदों के साथ में उस पूरी की पूरी प्रक्रिया को करवाया गया था। ठीक है जी। 1776 बिफोर क्राइस्ट की अगर आप बात कर लें तो एक जगह पड़ती है ओलंपिया ग्रीस में, यहां पर एक इवेंट जो है करवाया जाता था जिसको बोला जाता था स्टेडियन फुट रेस। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। 1776 बिफोर क्राइस्ट में ग्रीस में ओलंपिया नाम की जगह पर आपका एक ही इवेंट ऑर्गेनाइज कराया जाता था या फिर एक ही इवेंट जो है जिसमें आप लोग कंटेस्ट वगैरह कर सकते थे, उसका नाम था स्टेडियन फुट रेस। बाद में धीरे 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 ये जो गेम्स वगैरह हैं इनका स्कोप एक्सपैंड करता चला गया। एक रेस हो रही है उसकी जगह फिर एक से ज्यादा रेस होने लगी और ज्यादा चीजें जो है इसमें शामिल होने लगी। तो वक्त के साथ में बढ़ते बढ़ते इसमें दूसरे भी आपके जो रनिंग कॉम्पिटिशन्स वगैरह हैं वो इंट्रोड्यूस होते चले गए। But the introduction of ancient Olympic pentathlon marked a step towards track and field as it is recognised today. तो रेस वगैरह की बात जब भी अपन लोग करते हैं उसका सबसे पुराना रिकॉर्ड अपने को देखने को मिलता है आपका एंशिएंट ओलंपिक गेम्स वगैरह हुए थे उसमें। 1776 बीसी तक क्या हो रहा था? 1776 बीसी तक आपका एक स्टेडियम फुट रेस के नाम से एक इवेंट होता था। बाद में और भी इवेंट वगैरह बढ़ना शुरू हो गए, मगर अल्टीमेटली फिर आपका जो एंशिएंट ओलंपिक्स की शुरुआत हुई थी, जो आपके एंशिएंट ओलंपिक्स वगैरह हुए थे, उसमें एक, एक आपका इवेंट वगैरह शुरू हुआ जिसका नाम था पेंथेलथॉन। जिस तरह से आज की तारीख में मैराथन होता है उसी तरीके से ये पेंथेलथॉन करके इवेंट वगैरह शुरू करवाया गया था आपका एंशिएंट ओलंपिक्स में। और यहां से शुरुआत मानी जाती है या फिर एक स्टेप माना जाता है ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स के उस ओरिजिन की, की तरफ जिस ओरिजिन जिस जिसके नतीजे में ट्रैक एंड फील्ड वो बनकर निकल कर आया जैसे हम लोग आज की तारीख में जानते हैं। जो 100 मीटर की रेस हो गई या 200 मीटर की रेस हो गई, जो हर्डल रेस हो गई या जो 400 मीटर की रेस हो गई या फिर आपका जो पूरा का पूरा मैराथन वगैरह हो गया, ये कैसे कराए जाते हैं, क्या इनकी प्रक्रिया होती है, ग्राउंड ऐसा ही क्यों होता है, इसमें आपका ये आप हर एक का जो चल, आप दौड़ने का रास्ता है वो अलग क्यों किया गया है, ये जो सारी की सारी चीजें हैं कैसे ये धीरे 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 ऑर्गेनाइज हुई हैं, उसकी शुरुआत जो है एंशिएंट ओलंपिक्स से मानी गई है। There were five events in pentathlon names namely discus throw, long jump, javelin throw, the stadion foot race and wrestling. तो ये जो एंशिएंट आपके ओलंपिक्स वगैरह हुआ करते थे, जिसको माना जाता है कि ट्रैक एंड फील्ड का जो इवेंट होते हैं मॉडर्न टाइम में, जिनको हम लोग आज की तारीख में जैसा जानते हैं कि भाई ये सारी चीजें ट्रैक एंड फील्ड में आती हैं, इसका जनक या इसकी शुरुआत जो है आपका एंशिएंट ओलंपिक गेम्स के पेंथेलथॉन को माना जा सकता है। अब ये जो पेंथेलथॉन हुआ करती थी या फिर ये जो इवेंट हुआ करता था पेंथेलथॉन नाम का, इसमें पांच इवेंट्स वगैरह होते थे। एक होता था डिस्कस थ्रो, ये क्या बला है इसके बारे में हम लोग आगे बात करेंगे, डिस्कस थ्रो के बारे को डिटेल में हम लोगों को देखना है। तो एक हुआ करता था डिस्कस थ्रो, उसके बाद में दूसरा होता था लॉन्ग जंप, तीसरा होता था जेवेलिन थ्रो, चौथा होता था स्टेडियम फुट रेस और पांचवा होता था रेसलिंग। तो ये सारी की सारी चीजें जो हैं हम लोग डिस्कस करेंगे, ये सारे के सारे गेम्स वगैरह के बारे में हम लोग बातचीत करेंगे। मगर ट्रैक एंड फील्ड में एंशिएंट ओलंपिक्स में ये सारी की सारी चीजें आपको देखने को मिलती थी और जैसे जैसे होती गई तो वहीं से जो है एक शुरुआत हुई इन सारे खेलों की, और होते होते आज की तारीख में जो modern track and field events वगैरह हैं उसकी तरफ हम लोग आए। मगर उनकी शुरुआत या उनके प्रणेता या जनक जो है इन पर्टिकुलर ओलंपिक गेम्स को, एंशिएंट ओलंपिक गेम्स को बोला जा सकता है। अब इसके अलावा अगर आप ग्रीस की बात करें तो ग्रीस में भी एक गेम हुआ करता था 200 बिफोर क्राइस्ट के आसपास एक गेम हुआ करता था जिनको बोला जाता था पैन हेलेनिक गेम्स। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। ग्रीस में एक इवेंट हुआ करता था ओलंपिक्स वगैरह, एंशिएंट ओलंपिक्स के अलावा, जिसको बोला जाता था pan Hellenic games. Track and field के जो इवेंट्स वगैरह हैं इनका रिकॉर्ड आपको उसमें भी देखने के लिए मिलता है। और वहां से फिर ये जो है रोम और इटली, रोम वगैरह में भी जो है इटली में स्प्रेड हो गया और वहां से दूसरी जगहों पे भी गया और इस तरीके से ट्रैक एंड फील्ड जो है फैलता चला गया। Track and field events began developing in the parts of northern Europe in the Middle Ages. उसके बाद में खैर वो जैसे तैसे खेला जाता था और जो भी उसके नियम कायदे अपने बनते चले गए। आज की तारीख में जो मॉडर्न आपका ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स वगैरह होते हैं, इनकी अगर आप डेवलपमेंट की बात करो, इनके जो रूल्स एंड रेगुलेशंस जो एकदम स्पेसिफाई होते चले गए, ये सारी की सारी चीजें यूरोप में डेवलप हुई हैं मिडिल एजेस में। यानी कि एंशिएंट यूरोप में ये इटली, ग्रीस और बाकी सारी जगहों पर फैलता चला गया, यूरोप की दूसरी जगहों पर भी चला गया, वो सारी चीजें हो गई और लोग अपने अपने हिसाब से जो है इसको खेलने लगे। मगर मिडिल एजेस आते आते मिडिल एजेस वगैरह में यूरोप में इस गेम के नियम वगैरह जो है स्पेसिफाई होने लगे और जनरलाइज होने लगे। उसके बाद अब ये नहीं है कि आपका स्पेन में हो तो अपनी तरह से रेस और बाकी सारी चीजें करवा रहे हो, और अगर आप इटली या यूरोप में हो तो अपने इटली में हो या फिर इंग्लैंड में हो तो आप अपने तरह से करवा रहे हो। रूल्स एंड रेगुलेशंस जो है वो स्टैंडर्डाइज होने लगे, तो फिर आप चाहे स्पेन में वो ट्रैक एंड फील्ड के इवेंट्स कराओ, चाहे आप ग्रीस में करवाओ, चाहे आप रोम में करवाओ, चाहे आप रशिया में करवाओ, हर जगह जो है एक यूनिफॉर्मिटी आपको देखने को मिलने लगी। और वो यूनिफॉर्मिटी कब डेवलप होना शुरू हुई थी? वो यूनिफॉर्मिटी डेवलप होना शुरू हुई थी मिडिल एजेस वगैरह के आसपास से। The stone put and weight throw competitions popular among Celtic societies in Ireland and Scotland were predecessors to the modern shot put and the hammer throw events. आज की तारीख में दो इवेंट्स होते हैं, एक का नाम है आपका शॉट पुट और एक का नाम है हैमर थ्रो। इनके बारे में डिस्कस करेंगे आगे। मॉडर्न टाइम पीरियड में ये इवेंट्स वगैरह करवाए जाते हैं। शॉट पुट भी होता है, हैमर थ्रो इवेंट वगैरह भी करवाए जाते हैं। इनके अगर आप बातचीत की, इनके अगर आप ओरिजिन की, आ, के पीछे जाओ या फिर इन गेम्स के पहले या जो मॉडर्न टाइम पीरियड में शॉट पुट और हैमर थ्रो किस तरह से होता है उसके पहले अगर आप जाओ तो इसी टाइम पीरियड में जब मिडिल एजेस वगैरह में ये इवेंट्स वगैरह अपना मॉडर्न शेप लेने लगे थे, तब यहां पर एक गेम हुआ करते थे, इसका नाम था स्टोन पुट और एक का नाम था वेट थ्रो। तो स्टोन पुट जो है और वेट थ्रो जो है ये बड़े पॉपुलर गेम हुआ करते थे आयरलैंड और स्कॉटलैंड में। जो सोसाइटी हुआ करती थी उनको बोला जाता जाता था केल्टिक सोसाइटीज। तो आयरलैंड और स्कॉटलैंड की जो केल्टिक सोसाइटीज हुआ करती थी मिडिल एजेस में, उनके बीच में ये स्टोन पुट और वेट थ्रो जो है बहुत आपके पॉपुलर गेम हुआ करते थे। और यहीं से होते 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 वक्त के साथ में ये स्टोन पुट जो है वो आपका शॉर्ट पुट बन गया और ये जो वेट थ्रो है वो आपका हैमर थ्रो बन गया। तो इस तरीके से आपके इवेंट्स वगैरह जो हैं डेवलप होते चले गए। और आज की तारीख में आपका ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स वगैरह की अगर बात की जाए तो ओरिजिन ना सिर्फ आपका यूरोप में है मगर पूरा का पूरा उनका डेवलपमेंट वगैरह भी जो है आपको यूरोप में देखने के लिए मिलता है। आखिरी जो ट्रैक एंड फील्ड इवेंट वगैरह है जो जिसको जोड़ा गया था ट्रैक एंड फील्ड में, उसका नाम है पोल वॉल्ट। क्या होता है आगे हम लोगों को इसके बारे में डिटेल में डिस्कस करना है, मगर एक अपने को इतनी बात दिमाग में रखनी है कि पोल वॉल्ट नाम का एक इवेंट होता है जो आखिरी आपका ट्रैक एंड फील्ड इवेंट था, या फिर इस तरह से बोलूं कि ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स की लिस्ट में आखिरी जो आपका इवेंट जोड़ा गया है हाल फिलहाल में उसका नाम था पोल वॉल्ट, और ये आपका एटीन सेंचुरी वगैरह में इवॉल्व हुआ है। एटीन सेंचुरी का मतलब 1701 से लेकर 1799 या 1800 के बीच का जो फेज आता है उसको बोला गया। इन 100 सालों के बीच में आपका ये पोल वॉल्ट नाम का इवेंट वगैरह जो है ऑर्गेनाइज हुआ है, और ये last track and field event के तौर पर इस ट्रैक एंड फील्ड की इवेंट्स की लिस्ट में जुड़ा है। चलें आगे बढ़ते हैं। तो हम लोगों ने ये देख लिया कि एटीन सेंचुरी या फिर लेट एटीन सेंचुरी तक आपका जो ये ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स थे ये काफ़ी ज़्यादा इवॉल्व होना शुरू हो गए थे। अब आपका जो नाइनटीन सेंचुरी आई है और स्पेसिफिकली आपकी लेट नाइनटीन सेंचुरी जो है, यानी कि 1850 1860 के बाद की अगर हम लोग बात करें तो उसमें एक इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट जो हुआ था वो था कि आपके जो modern track and field competitions वगैरह थे इनको जनरल स्पोर्टिंग्स वगैरह से सेपरेट किया गया था और इस चीज को पहली बार रिकॉर्ड किया गया था। ये इंपॉर्टेंट है, मतलब ये कि इसके पहले ये हो रहा था कि आपके जो स्पोर्ट इवेंट्स वगैरह होते हैं उसमें आपने एक रेस करवा दी और उसको भी आपने उसमें इंक्लूड कर लिया, आ, या फिर आपने कोई शॉर्ट पुट या शॉर्ट पुट वगैरह का, का इवेंट करवा दिया या इस तरीके की कोई चीज़ करवा ली और उसको आपने स्पोर्ट्स में इंक्लूड कर लिया। अब ऐसा नहीं होता, अब उन्होंने बोला ऐसा नहीं होगा, अब आपके जो ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स वगैरह हैं वो अलग ही करवाए जाएंगे और आपके जो जनरल स्पोर्ट्स वगैरह हैं उसमें उनको काउंट नहीं किया जाएगा, उनके लिए अलग से athletics वगैरह का जो है वर्ड वगैरह रहेगा, इस तरीके की चीज़ें। तो लेट नाइनटीन सेंचुरी में मॉडर्न ट्रैक एंड फील्ड का जो आपका इवेंट वगैरह है या मॉडर्न ट्रैक एंड फील्ड के जो आपके कॉम्पिटिशन हैं इनको आपका जनरल स्पोर्टिंग फेस्टिवल्स वगैरह से सेपरेट किया गया और इसका पहला रिकॉर्ड, इसको रिकॉर्ड भी किया गया, ये पहली बार जो है रिकॉर्डेड है, इसलिए ये माना जाता है कि यहाँ से ये चीज हुई थी। अब ये कॉम्पिटिशन्स वगैरह जो हैं, जब ट्रैक एंड फील्ड के इवेंट्स वगैरह की बात आई तो एक तो ये फेमस होने लगे थे तो इनको अलग करके अलग से इनका जो है कंपटीशन वगैरह करवाया जाना शुरू करवा दिया जनरल स्पोर्टिंग से अलग। जनरली इनको ऑर्गेनाइज कहां पे करवाया जाता था, या तो आपके स्कूल के में या कॉलेजेस में या एजुकेशनल इंस्टीट्यूट इंस्टीट्यूशंस में इनको ऑर्गेनाइज करवाया जाता था एक जगह, या फिर आपका मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशंस में इनको ऑर्गेनाइज करवाया जाता था, या फिर आपके जो स्पोर्ट्स क्लब होते हैं उसमें इनको ऑर्गेनाइज करवाया जाता था। इन तीन जगहों पर आपको टिपिकली, इसके अलावा और भी जगहों पर करवाए जाते रहे होंगे, मगर इन तीन जगहों पर टिपिकली आपको कॉम्पिटिशन्स वगैरह ही ऑर्गेनाइज होते हुए दिखते थे। इसमें भी आपका जो कॉम्पिटिटिव हर्डलिंग होती है, यानी कि आप आपका जो हर्डल्स वगैरह को, पा, को पार करते हुए आपको जो रेस वगैरह करनी है, या फिर अगर आपको एक से एक एक आदमी जो है वो बैटन लेके दौड़ रहा है, दूसरे को पकड़ा दिया, दूसरा तीसरे को पकड़ाता है, इस तरीके से जो आपके हर्डल्स वगैरह जो हैं इनको पार करते हुए जो आपके इवेंट्स वगैरह करवाए जाते हैं, जिसको आप कॉम्पिटिटिव हर्डलिंग वगैरह बोलते हो, ये भी पहली बार आपका इवेंट आपका इसको कह सकते हैं अस्तित्व में आ गया। जैसे कि एक रेस होती है जिसमें आप लगातार सिर्फ जो है दौड़ते चले जाते हो, बीच में कोई आपका ऐसे रोकथाम नहीं होती। और एक रेस होती है जिसमें आपके हर्डल्स होते हैं, तो आपको दौड़ना है, फिर उसको कूदना है, फिर दौड़ना है, फिर कूदना है, फिर दौड़ना है, इस तरीके की एक्टिविटीज वगैरह जो है इसमें की जाती हैं। तो ये जो कॉम्पिटिटिव हर्डलिंग है ये भी आपका जिस वक्त में आपका जनरल स्पोर्टिंग्स वगैरह से ट्रैक एंड फील्ड इवेंट को अलग किया गया था, उसी वक्त में इंग्लैंड में 1850 के आसपास जो है ये एग्जिस्टेंस में आता है। इसी समय साथ में एक और चीज होती है और वो ये है कि जो पहली नेशनल बॉडी है for the sports of athletics, the Amateur Athletic Association triple A was established in England in 1880. Important है, याद रखिएगा कि आपका अब ये सारी चीजें हो रही हैं जिसके चलते ट्रैक एंड फील्ड इवेंट को अपना एक खुद की पहचान मिल रही है, अपना खुद का एक अस्तित्व मिल रहा है। अब ये नहीं है कि स्पोर्ट्स वगैरह में कुछ भी करवाया जा रहा है तो एक रेस करवा दी और आपने बोल दिया कि ट्रैक एंड फील्ड के इवेंट्स हो गए। अब ट्रैक एंड फील्ड के इवेंट्स वगैरह को करवाने की अपनी अलग एक व्यवस्था है और आपको स्पेसिफिकली बताना पड़ेगा कि आप athletics के कॉम्पिटिशन करवा रहे हैं या जनरल स्पोर्टिंग करवा रहे हैं, athletics करवा रहे हैं, ट्रैक एंड फील्ड करवा रहे हैं, वो आपको स्पेसिफाई करना पड़ेगा। जो लोग उसको करवाया करते थे उसके बारे में हम लोगों ने देख लिया। इसी वक्त में अब और भी जो आपकी चीजें हो रही थी वो सब हो रही थी, बट सबसे इंपॉर्टेंट काम में से एक जो हुआ है, इसके लिए एक संस्था, एक गवर्निंग बॉडी बनाई गई, the first national body for the sports of athletics. इसका नाम क्या रखा गया? The amateur athletic association. इसको इंग्लैंड में 1880 के आसपास में स्टैब्लिश किया गया और इनकी जिम्मेदारी दी गई कि अब ट्रैक एंड फील्ड के जितने भी इवेंट्स वगैरह हैं वो सब आपको संभालना है, वो आपको चलाना है। इस तरीके की जब बॉडीज वगैरह बनाई जाती हैं और जब वो सारा एक पर्टिकुलर इवेंट को या स्पोर्ट्स को मैनेज करने लगती हैं, वो एक इंडिकेशन होता है कि ये जो स्पोर्ट्स हैं ये अब काफी ज्यादा आपका फेमस होने लगे हैं, काफी बड़े लेवल पर जो है लोग इनमें पार्टिसिपेट करने लगे हैं। तो एक ये चीज भी जो है आपको यहां पर देखने के लिए मिलने लगी। चलें आगे बढ़ते हैं। अब ये जो ग्रुपिंग वगैरह है, जो अपन लोगों ने ये बोला है कि एमेच्योर एथलेटिक एसोसिएशन या फिर ट्रिपल ए जो है 1880 में इंग्लैंड में बनकर तैयार हुई, इस ग्रुपिंग के चलते ट्रैक के ट्रैक एंड फील्ड के जो इवेंट्स वगैरह थे वो अपने आप में फोकस में आ गए, क्योंकि अब एनुअली ये ट्रिपल ए वाले जो है अपने खुद के चैंपियनशिप्स वगैरह ऑर्गेनाइज करवाने लगे। जैसे बीसीसीआई वाले आज की तारीख में आईपीएल वगैरह ऑर्गेनाइज करवाते हैं, उसी तरीके से ये जो एमेच्योर Athletics एसोसिएशन है ट्रिपल ए, इन लोगों ने अपनी खुद की एनुअल चैंपियनशिप्स वगैरह जो है ऑर्गेनाइज करवाना शुरू करवा दी और वहां से ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स वगैरह और ज्यादा फेमस होते चले गए या फिर और ज्यादा फोकस में आ गए। इसी वक्त में अब जब कोई चीज फेमस होती है तो दुनिया में सब लोग उसको अडॉप्ट करते हैं। तो अल्टीमेटली यूनाइटेड स्टेट्स वगैरह ने जो है उन्होंने भी अपने एनुअल एनुअल नेशनल कॉम्पिटिशन्स वगैरह जो है ट्रैक एंड फील्ड के वो ऑर्गेनाइज करवाना शुरू करवा दिए और इन्होंने भी अपनी खुद की एक गवर्निंग संस्था अपने देश में athletics वगैरह के लिए बनाई, उसका नाम रखा USA outdoor track and field championship. ठीक है जी, इन्होंने भी अपनी गवर्निंग संस्थाएं वगैरह बनवाई और उसके चलते फिर इन्होंने भी काफी सारे आपके इवेंट्स वगैरह ऑर्गेनाइज करवाना शुरू करवा दिए। तो उसी में एक बड़ा प्रोमिनेंट इवेंट था जिसका नाम था the USA outdoor track and field championship. 1868 में इसको करवाया गया था न्यूयॉर्क एथलेटिक क्लब्स वगैरह के द्वारा। तो कुल मिला के यहां तक athletics वगैरह जो हैं वो फेमस होने लगे और अच्छे खासे फेमस होने लगे, इसके बारे में अपने को अच्छा अंदाजा लग रहा है।
अब आ जाते हैं मॉडर्न डे ओलंपिक्स में, जिसके आने के बाद में ट्रैक एंड फील्ड के इवेंट्स की एकदम दिशा और दशा बदल गई और उसके बाद से ये अपने आप में बहुत बड़े लेवल पर जो है फेमस हुए हैं। और फिर ना सिर्फ आपका यूरोप और अमेरिका, मगर अफ्रीका, एशिया और बाकी आपका ऑस्ट्रेलिया, साउथ अमेरिका, हर जगह जो है इस स्पोर्ट्स वगैरह में लोगों ने फिर रुचि दिखाना शुरू करी और इसमें पार्टिसिपेट करना शुरू किया। तो अभी तक अपन लोगों ने ये देखा कि यहाँ पर इंग्लैंड में और आपका यूनाइटेड स्टेट्स में ये इवेंट ऑर्गेनाइज होना शुरू हो गए हैं संस्थाओं के द्वारा, कॉम्पिटिटिव स्पोर्टिंग वगैरह जो है यहाँ इसमें शुरू करवा दी गई है। मगर ओलंपिक गेम्स, जो मॉडर्न ओलंपिक गेम्स की शुरुआत हुई, या फिर जब ये डिसाइड हुआ कि जिस तरह से एंशिएंट टाइम पीरियड में ओलंपिक्स हुआ करते थे उसी तरीके से एंशिएंट ओलंपिक्स की तर्ज पर हम लोग मॉडर्न ओलंपिक्स वगैरह जो है वो करवाएंगे। तो जब फाइनली मॉडर्न ओलंपिक गेम्स वगैरह की शुरुआत होती है नाइनटीन सेंचुरी खत्म होते होते 1896 के आसपास में जो है इनको करवाया गया था, उसके बाद से आपका ट्रैक एंड फील्ड के इवेंट्स वगैरह एक नई हाइट पे पहुंच गए हैं। उसके बाद से बड़े लेवल पर जो है इसमें लोगों ने रुचि दिखाना शुरू करी और लगभग लगभग हर कॉम्पिटि हर आपका जो कॉन्टिनेंट है जिस पे लोग रहते हैं उस पर ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स वगैरह आज की तारीख में ऑर्गेनाइज कराए जाते हैं। लोग इसकी प्रैक्टिस करते हैं, कॉम्पिटिटिव स्पोर्टिंग में आते हैं और ओलंपिक्स वगैरह में पार्टिसिपेट करते हैं। The Olympic athletics programme comprised of track and field events including a marathon race. तो जब ये डिसाइड हुआ कि आपका मॉडर्न ओलंपिक्स वगैरह करवाए जाएंगे और उसमें ट्रैक एंड फील्ड के इवेंट्स वगैरह भी होंगे या फिर एथलेटिक के इवेंट्स वगैरह भी होंगे, तो उसमें ये डिसाइड करवाया गया कि भाई ट्रैक एंड फील्ड के इवेंट्स वगैरह करवाए जाएंगे एथलेटिक प्रोग्राम के तहत ओलंपिक्स में, और इसमें एक मैराथन रेस भी करवाई जाएगी, एक लंबी आपकी मैराथन होगी और इसके अलावा दूसरे भी आपके जो इवेंट्स वगैरह हैं वो होंगे। These also contains many of the foremost sporting competitions of the 1896 Summer Olympics. इसके अलावा इसमें आपका ये जो आपकी मैराथन रेस है, इसके अलावा स्प्रिंटिंग और इस तरीके की दूसरी चीजें भी करवाई गई धीरे धीरे। और ये जो है आपका ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स, ये आपके जैसे कहते हैं ना कि कुछ आपके मैचेस होते हैं क्रिकेट में जिन जो स्पेशल होते हैं वर्ल्ड कप में, जैसे इंडिया पाकिस्तान का मैच है वो थोड़ा स्पेशल होता है, उसकी सारी टिकट्स बिक जाती हैं या फिर उसमें जो है एक अलग ही लेवल होता है। इसी तरह से कुछ गेम्स वगैरह ओलंपिक्स में जो है थोड़ा सा ज्यादा लाइक फेमस होते हैं या फिर वो उनको लेके जो है लोगों में थोड़ा ज्यादा उत्साह होता है। तो समर ओलंपिक्स जब शुरू हुए 1896 में आपका एथेंस वगैरह में, उसमें भी आपके जो athletics थे और उसमें जो मैराथन रेस थी वो इसके सबसे फोरमोस्ट या फिर सबसे फेमस कॉम्पिटिशन्स में से एक बन गए और उसके बाद से ये सबसे ज्यादा फेमस कॉम्पिटिशन्स में से एक बने ही हुए हैं। इसके साथ साथ एक चीज और हुई थी, ओलंपिक्स में ट्रैक एंड फील्ड के आने के बाद या ट्रैक एंड फील्ड में जब जब ओलंपिक्स करवाए जाना शुरू हुए और उसमें ट्रैक एंड फील्ड को एक प्रीमियर आपके इवेंट के तौर पर शामिल किया गया, तो इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज हुई और वो ये था कि आप मेजरमेंट वगैरह जो है वो आपके आपका जो ट्रैक एंड फील्ड वगैरह के इवेंट्स वगैरह के करवाए जाने लगे, या फिर जब इंटरनेशनल लेवल पर ट्रैक एंड फील्ड के इवेंट्स वगैरह करवाए जाने लगे तो उसमें ओलंपिक्स ने एक बात क्लियर कर दी कि भाई आप, आपका जो मैट्रिक सिस्टम है या फिर मैट्रिक मेजरमेंट है उसका इस्तेमाल किया जाएगा।
चाहे आप रेस वगैरह का डिस्टेंस मेजर करने की बात हो, चाहे चाहे आप थ्रोस की बात कर लो, चाहे आप जंप्स की बात कर लो, हर एक चीज में अब मैट्रिक मेजरमेंट जो है उसका इस्तेमाल किया जाएगा। इसके चलते भी कहीं ना कहीं स्टैंडर्डाइजेशन में बहुत ज्यादा मदद मिली है। मैट्रिक सिस्टम क्या होता है आपका? मैट्रिक सिस्टम में मीटर, किलोग्राम, आपका इस तरीके के जो इवेंट्स वगैरह हैं, इस तरीके के जो आपकी यूनिट्स वगैरह हैं, इसका इस्तेमाल होता है। मीटर हो गया, किलोग्राम हो गया, सेकेंड हो गया, ये आपके इस्तेमाल होते हैं। जनरली आपके ट्रैक एंड फील्ड में जो दो चीजें इस्तेमाल हो रही हैं इसमें से टाइम के लिए एक तो सेकंड्स का इस्तेमाल होता है और दूसरा डिस्टेंस वगैरह के लिए मेजरमेंट, डिस्टेंस वगैरह के लिए मीटर का इस्तेमाल होता है। अब अगर किसी चीज को थ्रो वगैरह करवाया जा रहा है तो उसके लिए फिर आपने किलोग्राम का इस्तेमाल करवाना शुरू कर दिया। तो अब क्योंकि आपने मैट्रिक सिस्टम में सारा का सारा चीजों का मेजरमेंट करना है, ओलंपिक्स में डिसाइड हो गया कि ट्रैक एंड फील्ड के जितने भी इवेंट्स होंगे इनको मैट्रिक सिस्टम में या मैट्रिक मेजरमेंट में किया जाएगा। यानी कि इंटरनेशनल ट्रैक एंड फील्ड के जितने भी इवेंट्स हैं, अगर आप रेस करवा रहे हो तो उसका डिस्टेंस मीटर में, अगर आप जंप करवा रहे हो तो उसका डिस्टेंस भी मीटर में, अगर आप थ्रोस करवा रहे हो तो उसका डिस्टेंस भी मीटर में, कितनी देर में आपने आपका रेस खत्म करी है वो मिनट और सेकंड्स में, और अगर आप कोई चीज थ्रो करवा रहे हो तो वो किलोग्राम्स में होगी कि कितना किलोग्राम का आप जो है भार वगैरह फेंकवा रहे हो। इस तरीके से आपने मैट्रिक सिस्टम जो है इंट्रोड्यूस कर दिया। अब मैट्रिक सिस्टम दुनिया में कहीं पर भी चले जाओ वो वही रहने वाला है। इसके चलते अब कहीं ना कहीं स्टैंडर्डाइजेशन और ज्यादा हो गया। अब ये नहीं है कि कोई जो है वो रेस आपका एक किलोमीटर की करवा रहा है और कोई जो है वो रेस आपका 800 मीटर की करवा रहा है, कोई 700 की करवा रहा है, कोई 100 मीटर की करवा रहा है। अब 100 मीटर का मतलब सबको समझ में आ गया कि 100 मीटर क्या होता है। मैट्रिक सिस्टम के तहत में 100 मीटर इतना डिस्टेंस होता है, ये लगभग सबको समझ में आ गया। इसके चलते भी कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा स्टैंडर्डाइजेशन हुआ है और इसने एथलेटिक प्रोग्राम को आने वाले वक्त में 1896 में जो पहला समर ओलंपिक हुआ था उसके बाद के जो दशक रहे उसमें और ज्यादा एक्सपेंड करने में काफी ज्यादा मदद करी है। बाकी जो गेम्स वगैरह हैं उनकी अपेक्षा इसको और ज्यादा प्रोमिनेंट गेम जो आज की तारीख में ओलंपिक्स में है या फिर बाकी एज सच में भी है उसमें बनने में बहुत ज्यादा मदद करी। क्योंकि दुनिया में आप कहीं पे भी चले जाओ, चाहे आप अफ्रीका के किसी छोटे से गांव में हो, चाहे आप अब इंडिया में बैठे हो, चाहे आप रशिया में या फिर यूरोप में कहीं बैठे हो, चाहे अमेरिका में कहीं बैठे हो, 100 मीटर मतलब 100 मीटर अब आप सबको पता है क्या होता है। और ये 100 मीटर की रेस करना है तो आप सबको पता है कि कितना जो है दौड़ना पड़ेगा, कितना वक्त आपको लग रहा है और ओलंपिक्स में जीतने के लिए कितना अपने को और जो है आ, अपने अंदर अपने अंदर इंप्रूवमेंट लाने की जरूरत है। अब दौड़ना एक ऐसी चीज है जिसके लिए आपको अलग से जो है कोई आ, अलग से ट्रेनिंग वगैरह दी नहीं जाती स्पेशल, आप अपनी तरफ से जो है उसमें एफर्ट मार सकते हैं। तो लोगों ने फिर हाथ पैर मारना शुरू किए और उसी के चलते आज की तारीख में अगर देखा जाए तो ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स में सबसे ज्यादा जो आपकी ओलंपिक्स के मेडल्स आते हैं वो यूरोप से या अमेरिका से आने की जगह जनरली आपको अफ्रीका से आते हुए जो है समझ में आते हैं। तो कहीं ना कहीं मैट्रिक्स मेजरमेंट सिस्टम जो है इंटरनेशनल ट्रैक एंड फील्ड में लाने का जो फायदा हुआ है वो आपके एथलेटिक प्रोग्राम को और ज्यादा एक्सपेंड करने में मदद दिया है और इसी के चलते आज की तारीख में ये, ये one of the elite competition बन गया है। ठीक है जी। The Olympics were the elite competition for track and field and only amateur uh, sportsmen at that time could compete. तो एक ये भी चीज़ थी कि ओलंपिक्स में ट्रैक एंड फील्ड अपने आप में एक इलीट इवेंट बन गया था और इसमें आपके एमेच्योर स्पोर्ट्समैन वगैरह जो थे उस वक्त के वही पार्टिसिपेट कर सकते थे, यानी कि जो प्रोफेशनली नहीं खेल रहे हैं इस तरीके से। वक्त के साथ आज भी अगर आप देखोगे तो ट्रैक एंड फील्ड लार्जली एक एमेच्योर स्पोर्ट है। दौड़ने के लिए आपको किसी को ऐसा जो है बोलना नहीं पड़ेगा, कोई भी व्यक्ति जो है वो आपका दौड़ सकता है। तो इसमें आ, ये, इसमें एकदम आपको बहुत ज़्यादा प्रोफेशनल ट्रेनिंग की ज़रूरत हो, बहुत इक्विपमेंट लगते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। जनरली अगर आप थोड़ा बहुत जो आपको अगर आइडिया हो सौ मीटर कितना होता है, टाइम वगैरह रखने के लिए थोड़ा डिवाइसेस वगैरह हो तो इसको आसानी से किया जाता है। तो एक एमेच्योर स्पोर्ट आज की तारीख में भी ये है, अगर आपको कोई ना भी सिखाए तो भी आप इसको जो है कर सकते हैं, थोड़ा मेहनत करें तो इसमें आपका जो है एक्सेल भी कर जाते हैं। आप, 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 आप अफ्रीका की बात कर लें, वहाँ पे इतनी सारी समस्याएं हैं, उसके बाद में भी अगर इतने सारे वहाँ से एथलीट्स निकल कर आते हैं, उसकी बहुत बड़ी वजह यही है कि एक एमेच्योर स्पोर्ट है, इसमें अलग से आपको कोई बहुत ज़्यादा ट्रेनिंग वगैरह की ज़रूरत नहीं पड़ती है। एक नेचुरल इवेंट है इंसान की ज़िंदगी का दौड़ना और बस उसी को जो है इन्हेंस आपको करना होता है। बहुत ज़्यादा प्रोफेशनल इसमें ज़रूरत नहीं होती है, या फिर बहुत प्रोफेशनली आपको कोई स्पेसिफिक ट्रेनिंग दी जा रही है, इस तरीके की चीज़ें, उसके बिना भी आप इसमें एक्सेल कर जाते हो। The International Amateur Athletic Federation IAAF was established in 1912, becoming international governing body for track and field. तो खैर अब जैसे जैसे फेमस होता चला गया ट्रैक एंड फील्ड, तो जैसे आज क्रिकेट में कंट्रोल करने के लिए आईसीसी है, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, उसी तरह से ट्रैक एंड फील्ड के इवेंट्स वगैरह से रिलेटेड नियम कायदे बनाना और बाकी सारी चीजें मैनेज करने के लिए इंटरनेशनल एमेच्योर एथलेटिक फेडरेशन बनाया गया 1912 में, और ये जो है इंटरनेशनल गवर्निंग बॉडी बन गई है ट्रैक एंड फील्ड की आज की तारीख में। चलें आगे बढ़ते हैं। तो अब हम लोग बातचीत करेंगे athletics में हमारा जो इंडिया की हिस्ट्री रही है वो क्या है, इंडिया में athletics वगैरह को लेकर क्या काम किया गया, क्या ऑर्गेनाइजेशंस बनाए गए, इन सब चीज़ों के बारे में थोड़ी सी बातचीत अब हम लोग यहाँ पर करेंगे। तो इंडिया में अगर आप इंडियन इंडिया में अगर आप इंडियन athletics की हिस्ट्री की बातचीत करो, इंडिया में athletics वगैरह के लिए 1940s में और 1950s में काफ़ी काम किया गया है, या फिर आप यूं कह सकते हैं कि 1940s और 1950s का जो आपका डेकेड है वो इंडिया के रिस्पेक्ट में athletics के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर बात की जाए तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसकी वजह यह है कि एक नंबर ऑफ एथलेटिक एसोसिएशंस वगैरह जो है इस पर्टिकुलर डेकेड में बनाई गई थी। 1940s की बात की जाए या 1950s की बात की जाए, इन दो दहाइयों में या फिर इन दो दशक वगैरह की अगर बात की जाए, इन दो दशकों में जो है इन दो दशकों में जो है आपने काफी सारे एथलेटिक एसोसिएशंस वगैरह बनाए और उन्होंने फिर athletics की फील्ड में काम करना शुरू किया, जिसके चलते फिर जो है हमको काफी यहाँ पे सफलता वगैरह भी मिली है। 1946 में amateur athletic federation of India की स्थापना की गई और इसको इसलिए बनाया गया था क्योंकि आपका जो इंडिया में athletics वगैरह के वेरियस इवेंट्स वगैरह चल रहे हैं, चीजें हो रही हैं, उन सब चीजों का मैनेजमेंट वगैरह ये कर सकें, प्लेयर्स वगैरह कोई लोग देख सकें, इंडिया का जो पार्टिसिपेशन वगैरह है athletics की वेरियस आपके इवेंट्स वगैरह में इंटरनेशनल लेवल पर, उसमें उस, उसमें अच्छा हम लोग कर सकें, उसको ध्यान, उस पर ये ध्यान दे सकें और इंडिया के अंदर में जो भी आपके इवेंट्स वगैरह ऑर्गेनाइज करवाने हैं इस पर्टिकुलर आपके athletics या फिर ट्रैक एंड फील्ड के इवेंट्स वगैरह को बढ़ाने के लिए उसकी तरफ ये लोग ध्यान दे सकें। तो 1946 में amateur athletics federation of India की स्थापना की जाती है और इनसे बोला जाता है कि हिंदुस्तान के या इंडियन athletics के मैनेजमेंट वगैरह की जिम्मेदारी आपकी है। The entire scenario of Indian athletics was changed by AAFI as it were, as, as it worked in collaboration with the other athletic association for improving sports and athletics. तो आपने क्या किया, 1946 में Amateur Athletics Federation of India AAFI की स्थापना कर दी और ये बोल दिया कि हिंदुस्तान में athletics वगैरह का सारा मैनेजमेंट तुम्हारे जिम्मेदारी है, तुम्हारा सिरदर्द है, तुम देखो और इसको मैनेज करो अच्छे से। इन लोगों ने क्या करना शुरू किया, जो दूसरे आपके एथलेटिक एसोसिएशंस वगैरह बनाए गए थे दूसरे गेम्स वगैरह के लिए, उनके साथ में नेशनल लेवल पर और इंटरनेशनल लेवल पर कोलैबोरेट करना शुरू किया और उसके चलते हिंदुस्तान में स्पोर्ट्स और athletics वगैरह जो है उसमें इंप्रूवमेंट आना शुरू हुआ, उसमें काफी ज्यादा एनहांसमेंट आना शुरू हुआ। इनके एफर्ट्स का नतीजा ये रहा ये रहा कि आप में इंडियन athletics वगैरह जो है उसमें काफी आपको सुधार देखने को मिला। हालांकि इंडियन athletics जो है वो भी कई सारे फेजेस से गुजरा है, अच्छे फेजेस से भी गुजरा है, बुरे फेजेस से भी गुजरा है, मगर कहीं ना कहीं एएफआई जो है हिंदुस्तान में अगर athletics बिल्कुल नहीं था और वहां से एक ठीक एक ठीक ठाक लेवल तक अगर इसमें लोग अब रुचि लेने लगे हैं तो कहीं ना कहीं एएफआई का इसमें बहुत बड़ा योगदान माना जाता है। कई सारे आपके ट्रैक, आप जैसे कि इसमें बताया भी गया है कि इंडियन athletics जो है कई सारे फेजेस से गुजरा है, कई सारी चीजें चेंज हुई हैं। जैसे कि ट्रैक एंड फील्ड के बहुत से इवेंट्स वगैरह पहले ग्रास वगैरह पे करवाए जाते थे, तो अकॉर्डिंगली आप किस तरीके की ग्रास आपको उस पर उगानी है, किस लेवल तक उगानी है, किस तरह से उसको मेंटेन करना है, ये सारे के सारे काम वगैरह भी जो है एएफआई वगैरह करवा रही थी। वक्त के साथ में जब आपकी ये जो नेचुरल ग्रास है इसकी जगह सिंथेटिक ट्रैक्स वगैरह का इस्तेमाल होने लगा, तो फिर ये वाले जो सिंथेटिक ट्रैक्स हैं हिंदुस्तान में इनको इंट्रोड्यूस कराना और उनके ऊपर फिर आपके प्लेयर्स की प्रैक्टिस और ट्रेनिंग वगैरह करवाना, ये सारी जिम्मेदारी भी फिर आपके एएफआई पर आ गई। जैसे हॉकी की बात कर लेते हैं, हॉकी में पहले आपका नेचुरल ग्रास हुआ करती थी, उसके बाद में सिंथेटिक ट्रैक आ गया। तो पहले हमारे ग्राउंड्स वगैरह में नेचुरल घास उगाई जाती थी, उस पर हॉकी की प्रैक्टिस होती थी, उसके बाद में सिंथेटिक ट्रैक लगाए गए और उसके ऊपर प्रैक्टिस वगैरह करवाई गई। ये सारे के सारे काम वगैरह जो हैं इन स्पोर्ट्स एसोसिएशन वगैरह की जिम्मेदारी होती है। तो खैर सिंथेटिक ग्रास आने के बाद में हमारे लिए भी खैर आसान हो गया, मैनुअल ट्रैक्स वगैरह बनाने की अपेक्षा इनको लगाना ज्यादा आसान होता था और इस पे फिर आप इवेंट्स वगैरह इजीली करवा करवा सकते थे। टेक्नोलॉजी का जैसे जैसे आपका दखल बढ़ता चला गया, इसने भी कहीं ना कहीं ये आपके जो प्लेयर्स हैं उनको भी अपना परफॉर्मेंस इंप्रूव करने में मदद करी है और कहीं ना कहीं स्पोर्ट्स के इवेंट के ऑर्गेनाइजेशन में भी जो है काफी हद तक आसानी और सहूलियत होने लगी है। कई बार अब जैसे होता था कि सेकंड के दसवें हिस्से से या बीसवें हिस्से से अगर आपका कहीं पे फर्स्ट सेकंड या थर्ड प्लेयर वगैरह के बीच में कंफ्यूजन हो रहा है, तो टेक्नोलॉजी ने कहीं ना कहीं जो है इस तरीके के डिसीजंस वगैरह को लेने में भी आसानी कर दी, तो इसका भी एक फायदा हुआ है। और कहीं ना कहीं टेक्नोलॉजी के एप्लीकेशन के चलते एथलीट्स हों या एथलीट्स हों या फिर स्पोर्ट्स हों, दोनों का स्टेटस वगैरह जो है आ, इंडिया में आज की तारीख में इंप्रूव हुआ है। India has so far produced a number of successful athletes in the international level who have a rich tradition of winning perform of Winning performances in the international tournaments. तो अब इन सारी चीज़ों के नतीजे में हुआ ये भी है कि हम लोगों ने कई सारे इवेंट्स में भी अच्छा पार्टिसिपेट किया है, कई सारे हमारे पास अच्छे प्लेयर्स निकल कर भी आए हैं, उन्होंने कई सारी विनिंग परफॉर्मेंस हमको कई सारे इंटरनेशनल टूर्नामेंट्स में दी है। एक बाकायदा ट्रेडिशन वगैरह जो है उस तरीके का बना दिया गया है, उनके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। सबसे पहले जो नाम आता है वो आता है आपके मिल्खा सिंह का। इंडिया में जो सबसे ज्यादा सक्सेसफुल एथलीट्स की जब भी बात की जाती है तो इंडियन athletics में सबसे ज्यादा सक्सेसफुल एथलेटिक्स, एथलीट्स में से एक है मिल्खा सिंह, जिनको बाकायदा फ्लाइंग सिख के नाम से भी जाना जाता था। इसके बाद में टीसी योहानन, फिर आपके गुरबचन सिंह, श्री राम, ये श्री राम सिंह, ये सारे के सारे जो लोग हैं ये हमारे काफ़ी आप कह सकते हैं कि फेमस आपके एथलीट्स वगैरह रहे हैं और इनका एक बड़ा योगदान हमारे देश में athletics वगैरह के बढ़ावे में रहा है। आप में से कई लोगों ने भाग मिल्खा भाग फिल्म देखी भी होगी, तो उसमें मिल्खा सिंह ये है, ये इनकी ओरिजिनल तस्वीर है। इनका जो संघर्ष वगैरह है उसको काफ़ी अच्छे से दिखाया गया है। मगर साथ ही साथ athletics वगैरह के लिए हिंदुस्तान में एक रवानगी थी शुरू से, आज़ादी के पहले भी और आज़ादी के बाद भी, इस बाद में भी इस पर्टिकुलर बात को भी उस फिल्म से हम लोग समझ सकते हैं। इस आज की अगर कंटेम्प्रेरी टाइम पीरियड की बात की जाए, आज के वक्त में जो काफ़ी ज़्यादा जो आपके नो, नोटेबल एथलीट्स वगैरह हैं उसमें एक तो आपकी पीटी उषा है, अंजू बॉबी जॉर्ज हो गई, ज्योतिर्मयी सिकदार हो गई, सरस्वती साहा हो गई, सोमा विश्वास हो गई। ये आज की तारीख में सबसे ज़्यादा फेमस अगर आप बात करें इंडियन एथलीट्स हैं कंटेम्प्रेरी टाइम पीरियड में। चलें आगे बढ़ते हैं। So with this we come to the end of today's session. आज का जो अपना सेशन था इसमें हम लोगों ने हमारा जो Health and Physical Education का Chapter नंबर 4 है इसकी शुरुआत करी है। इंडिया में athletics का क्या की क्या हिस्ट्री है वो थोड़ी सी देखी है। इसके अलावा इन जनरल athletics वगैरह का क्या इतिहास रहा है वो सारी बातें हम लोगों ने आज के सेशन में कर कर ख़त्म करी हैं। अब जो हमारा नेक्स्ट सेशन रहने वाला है उस नेक्स्ट सेशन में हम लोग अलग-अलग तरीके के जो आपके athletics से रिलेटेड इवेंट्स वगैरह हैं उसके बारे में थोड़ा बातचीत वगैरह करेंगे एंड फर्दर उसके बाद जो दूसरे आपके इंडिविजुअल स्पोर्ट्स वगैरह हैं उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कशन हम लोग करते चलेंगे। मगर आज का जो सेशन है इसको हम लोग यहीं पर समाप्त करते हैं। मगर ख़त्म करने के पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप लोग Magnet Brains की हमारी वेबसाइट पर जाएं, यहाँ पर आपको सारा का सारा क्वालिटी एजुकेशनल कंटेंट जो है exclusively free of cost provide कराया जाता है। कई लोग, कई सारे बच्चे ये बोलते भी हैं कि किसी सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट को ढूंढने में यूट्यूब के चैनल पे थोड़ा सा दिक्कत आती है। वाजिब बात है क्योंकि इतने वीडियोस डले हुए हैं तो थोड़ा सा प्रॉब्लम होना स्वाभाविक सी बात है। मगर उस चीज़ का भी यहाँ पर खास तौर पे ध्यान रखा गया है। जब आप वेबसाइट पर आते हैं तो आपको यहाँ पर कोई भी सब्जेक्ट हो या कोई भी सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट हो उसके लेक्चर्स को ढूंढने में उस तरीके से दिक्कत नहीं आती है। जैसे ही आप Magnet Brains की वेबसाइट पर आएंगे आपको सारा का सारा जो क्वालिटी एजुकेशनल कंटेंट है एकदम ऑर्डर तरीके से अरेंज फैशन में मिलेगा। अब यहाँ पर आपको जो भी कंटेंट पढ़ना है, जैसे अगर आपको CBSE kindergarten to 12th English medium से पढ़ना है तो वो अलग लिखा हुआ है, हिंदी मीडियम से तो उसका अलग सेक्शन बना है, एनटीएससी, ओलंपियाड, सीयूईटी और जो भी डिफरेंट आपके एग्जामिनेशन हैं सबका कंटेंट आपको अलग-अलग दिया हुआ है। अब लेट्स से अगर आपने CBSE kindergarten to 12th English medium पर क्लिक किया तो उसका सारा कंटेंट आपके सामने निकल कर आ जाएगा किंडरगार्टन से लेकर क्लास 12 तक।
अब इसमें जो भी क्लास आपको पढ़ना है आप उस पर क्लिक करें। लेट्स से class 11 पे आपने क्लिक किया तो ये आपका जो आइकॉन है ये रेड हो जाएगा और उसी के साथ में आपके सारे जो इलेवंथ क्लास के सिलेबस के, के कोर्सेज वगैरह हैं, चैप्टर आपके जो अलग अलग सब्जेक्ट के कोर्सेज हैं वो निकल कर सामने आएंगे। साइंस के, आपके ह्यूमैनिटीज़ के, कॉमर्स के, आर्ट्स के सारे सब्जेक्ट्स वगैरह जो हैं आपके सामने आ जाएंगे। अब जिस पे भी आप क्लिक करते हैं, लेट्स से आपने Health and Physical Education पे क्लिक किया तो फिर उसका कोर्स खुल जाएगा, किसी और पे किया तो फिर उसका कोर्स खुल जाएगा। अब यहाँ से सारा का सारा कंटेंट आपके सामने है, syllabus overview, chapter number one, chapter number two और जितना भी आपका कंटेंट है वो सारा का सारा आपके सामने है। अब इसे आप फ्रीली एक्सेस कर सकते हैं, जितना चाहें उतना पढ़ सकते हैं, किसी तरीके का कोई आपको हिडन या फिर अदरवाइज कोई भी चार्ज या कोई भी कॉस्ट वगैरह देने की जरूरत नहीं है। जितना चाहें उतना नॉलेज गेन कर सकते हैं। एंड जैसा कि मैंने कहा था, अपने एग्जामिनेशन में आप अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। जहां भी ये नॉलेज आपके काम आए, जिस भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में ये नॉलेज आपके काम आए, वहां पर आप इसका यूज कर सकते हैं और इससे बेनिफिट ले सकते हैं। तो जितना हो सके इसको उतना ज़्यादा फ़ायदा उठाइए, अपने दोस्तों को भी बताइए, बाकी लोगों को भी जो इसकी, जिनको इसकी ज़रूरत हो उन तक इसको पहुंचाइए। जितना हो सके उतनी मेहनत करिए, तरक्की और पथ के पथ पर आगे बढ़ते चलिए एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली जुड़े रहिए Magnet Brains के साथ। इसी नोट पे calling it the day and concluding the session. मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। थैंक यू, जय हिंद।